हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है only success academy में। My name is Keshav Katoch और आज जो मैं वीडियो लेकर आया हूँ आपके लिए वो है AFCAT 1 2022 के Important gs topic जो कि आपके एग्ज़ाम में आ सकते हैं। देखिए, I hope कि आप सभी अच्छे से तैयारी कर रहे हैं, दिन बहुत कम रह गए हैं। तो जनरली मेरा भी फ़र्ज़ बनता है आप लोगों के लिए कि आपको कुछ हेल्प की जाए इस एग्ज़ाम में जीएस के टॉपिक्स के साथ, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं और इस वीडियो को पूरा देखिएगा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है आपके लिए। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की ओर। तो देखिए, सबसे पहले जो सेक्शन है, जितने भी एग्ज़ाम पिछले पाँच सालों में हुए हैं उन सभी एग्ज़ाम्स को मद्देनज़र रखते हुए मैंने ये टॉपिक्स डिसाइड किए हैं कि किन में से जो एयरफोर्स है वो ज़्यादा क्वेश्चंस पूछ रही है। तो उसमें से सबसे मेन टॉपिक आता है स्पोर्ट्स सेक्शन। स्पोर्ट्स सेक्शन से तीन या चार क्वेश्चंस आपको आ ही रहे हैं, तो वो कहाँ से आ सकते हैं? सबसे पहले आया कि स्पोर्ट्स रिलेटेड टर्म्स जो हैं, इससे क्वेश्चन आपको आ सकता है। स्पोर्ट्स रिलेटेड टर्म्स जाने की, जैसे आप कह सकते हैं कि थ्री सेकंड का जो रूल है ये किस गेम का है, तो थ्री सेकंड रूल आपका बास्केटबॉल का है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछ सकते हैं कि जो गेम्स के रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, जो टर्म्स होती हैं, उन पे क्वेश्चन आ सकता है। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा रूल्स के ऊपर भी क्वेश्चन आपको आता है। Then आपका नंबर ऑफ प्लेयर के ऊपर क्वेश्चन आता है कि इसमें कितने नंबर ऑफ प्लेयर्स जो हैं वो खेलते हैं। जैसे क्रिकेट में इलेवन नंबर ऑफ प्लेयर्स खेलते हैं, बास्केटबॉल में पाँच खेलते हैं। तो इस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। ग्रैंड स्लैम पे क्वेश्चन आ सकता है आपको। ग्रैंड स्लैम पे इसलिए क्वेश्चन है because recently जो है यूएस ओपन है, आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन है, विंबलडन है, ये क्वेश्चंस आपके होते रहते हैं। तो ये जो आपके ग्रैंड स्लैम्स हैं ये इंपॉर्टेंट हैं और इनको किसने जीता है ये भी इंपॉर्टेंट है। और फर्स्ट टाइम कहाँ हुए थे, या ये ग्रैंड स्लैम जैसे आपसे पूछा जा सकता है कि किंग ऑफ क्ले किसे कहते हैं, तो king of clay Rafael Nadal को कहते हैं। तो इसका क्वेश्चन आपसे बनता है। स्पोर्ट्स अवार्ड्स जैसे रिसेंटली आपके राजीव राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड को चेंज करके मेजर ध्यानचंद अवार्ड कर दिया गया, फिर मेजर ध्यानचंद अवार्ड पहले यह नीरज चोपड़ा को दिया गया है, है ना। ये इंटरनेशनल अवार्ड्स फुटबॉल के आपके जो अवार्ड्स हैं वो किसको मिला है। और ख़ासकर टोक्यो ओलंपिक्स को ज़रूर पढ़ें क्योंकि रिसेंटली टोक्यो ओलंपिक्स से आपको क्वेश्चंस बन सकते हैं। और इंडियंस जिनको मेडल मिले हैं किस फील्ड में मिले हैं ये आपको जानना है। और जितने भी टूर्नामेंट्स हैं और कप्स हैं वो किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं, जैसे डुरांड कप आपसे पूछा जा सकता है, तो डुरांड कप आपका फुटबॉल से रिलेटेड है। तो इस तरीके के आपके क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की ओर। सो नेक्स्ट है कि अगर आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हो, डिफेंस के सेक्शंस को ना करें तो ये तो एक बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होगी। तो ज़्यादातर हम क्या करते हैं, जैसे आप सीडीएस की तैयारी भी करते हैं या फिर आप एनडीए की तैयारी करते हैं, AFCAT की तैयारी करते हैं, है ना, इन सभी एग्जाम्स की आप तैयारी करते हैं तो डिफेंस एक्सरसाइज को तो पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और डिफेंस एक्सरसाइज, एयरफोर्स की एक्सरसाइज, नेवी की और आर्मी की एक्सरसाइज डिफरेंट कंट्रीज़ के साथ हमारी जो है, इस पे क्वेश्चन आ सकता है। और डिफरेंट दो इंटरनेशनल कंट्रीज़ का आपस में जो डिफरेंट कंट्रीज़ है, जैसे पाकिस्तान का किसी कंट्रीज़ के साथ है या नेपाल और चाइना का जैसे सागरमथा है, है ना। तो ये सागरमाथा किसको कहते हैं? माउंट एवरेस्ट को कहते हैं। तो सागरमाथा एक्सरसाइज किसके बीच में होती है? दैट इज़ नेपाल और चाइना। और बच्चे बड़ी बारी गलती कर देते हैं, इंडिया और नेपाल के बीच में लिखाते हैं। डिफेंस डील्स रिसेंटली जो करंट है, ये करंट से रिलेटेड होगा क्योंकि करंट में अभी रिसेंटली जो भी हमारी डिफेंस डील्स हुई हैं, जैसे हमने अभी ब्रह्मोस जो है वो फिलीपींस को हमने एज बेचनी है, तो इस पे क्वेश्चन आ सकता है कि ब्रह्मोस का पहला जो हमने जो टेंडर है वो किसको दिया है या फिर हमने किसको बेची है। गैलेंट्री अवार्ड्स रिसेंटली जो मिले हैं या फर्स्ट पीवीसी, इस तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं आपको। लास्ट पीवीसी किसको मिला। मिसाइल सिस्टम इंडिया का, उस पर क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सी क्रूज मिसाइल है, ठीक है, कौन सी बैलिस्टिक मिसाइल है, इंडिया ने कौन सी नई बैलिस्टिक मिसाइल का टेस्ट किया अभी, इस तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं। वेपन्स के ऊपर क्वेश्चन आ सकते हैं कि कौन सी एंटी टैंक मिसाइल है, कौन सी आपका टैंक अभी कौन सा है, या एस फोर हंड्रेड मिसाइल किससे ली हमने, इस तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं। शिप्स और एयरक्राफ्ट्स रिसेंट वाले and the ranks, air force, navy और आर्मी के रैंक्स को पैरेलल अगर ये कमीशन ऑफिसर के, है ना, जैसे नेवी के सब लेफ्टिनेंट होता है, it is equal to the lieutenant of Indian army, इस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट, हिस्ट्री। देखो हिस्ट्री का सेक्शन थोड़ा है बट देखो थोड़ा थोड़ा सभी से आना है, दो तीन दो तीन क्वेश्चन सभी से आने हैं। क्या पता आपकी जो टाइमिंग थी उसमें क्वेश्चन ना आए, दूसरी की टाइमिंग में ज़्यादा आए, बट आपने ये कवर तो करना है और आगे आपका सी डी एस का एग्जाम तो आना है। तो जो बच्चा AFCAT भर रहा है, जाहिर सी बात है वो सी डी एस भी भर रहा है, तो ये टॉपिक्स तो आपके जनरली तैयार होने चाहिए। इंडस वैली सिविलाइजेशन से आपको क्वेश्चन आ सकते हैं, बुद्धिज़्म एंड जैनिज़्म से पक्का क्वेश्चन आपका बनता है। अकबर, अशोका, शिवाजी और टीपू सुल्तान, इनके टाइम पे इन्होंने क्या क्या किया है, इनके साथ साथ कौन कौन से इनके मिनिस्टर्स थे, कौन कौन सी वॉर्स इन्होंने लड़ी, उस पर क्वेश्चन आ सकता है। कौन कौन सी ट्रीटी इन्होंने साइन की है, उस पर क्वेश्चन आता है। सल्तनत, मिडिवल इंडिया में आप पांच सल्तनत पढ़ेंगे, जैसे आप लोधी पढ़ेंगे, खिलजी पढ़ेंगे, है ना, स्लेव डायनेस्टी पढ़ेंगे, उनके फाउंडर्स, वो फाउंडर्स आप ज़रूर पढ़ें। और इन डायनेस्टी के साथ साथ आप मुगल एरा का फाउंडर, जैसे बाबर जैसे मुगल एरा का फाउंडर थे, है ना, तो एक ही तरीके से मगध का होगा, गुप्ता डायनेस्टी होगी, स्लेव डायनेस्टी होगी, इसी तरीके से। और सोशल रिलीजियस रिफॉर्म्स आपके मेनली जैसे कि ब्राह्मो समाज का फाउंडर कौन है, इसका आर्य समाज का फाउंडर कौन है, थियोसोफिकल सोसाइटी के फाउंडर कौन है, है ना, और सत्यशोधक समाज के फाउंडर कौन है, इस तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। या ईयर भी आपसे पूछ सकता है वो कि किस ईयर में हुए। इसके बाद आईएनसी के जितने भी सेशंस हैं, इंपॉर्टेंट सेशन हैं, इन पे जैसे आईएनसी की first female president Annie Besant 1917, year भी पूछ सकता है, फीमेल प्रेसिडेंट का नाम भी पूछ सकता है। इंडियन प्रेसिडेंट फीमेल प्रेसिडेंट पूछेंगे तो सरोजनी नायडू है, है ना। तो इस तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। गांधी एरा आपके 1915 से 1947 तक गांधी एरा के टाइम पे जो जो गांधी के टाइम पे हुआ है उसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। डिफरेंट गवर्नर जनरल, खासकर 1857 के बाद के गवर्नर जनरल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर को भी आप पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और फ्रीडम स्ट्रगल मूवमेंट में कौन कौन से हमारे फ्रीडम स्ट्रगल मूवमेंट्स हुए हैं उन सब के बारे में, जैसे सीडीएम हुआ है, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हुआ है, क्विट इंडिया मूवमेंट हुआ है, इस तरीके के आपके मूवमेंट्स आपसे पूछे जा सकते हैं। गदर पार्टी के बारे में पूछा जा सकता है आपसे, कौन कहाँ फाउंडर था, हेडक्वार्टर कहाँ पे था, कौन फाउंडर था, इस तरीके के क्वेश्चन। ओके, सो नेक्स्ट आपसे पूछें ज्योग्राफी सेक्शन जो है, ये क्वेश्चन से पिछली बार बहुत क्वेश्चन आए, जैसे नेशनल पार्क से क्वेश्चन आए हैं आपको, 18 बायोस्फीयर रिजर्व है हमारे, इससे क्वेश्चन है। दो हमारी यूनेस्को की साइट ऐड हुई हैं, टोटल 40 है हमारी, तो यूनेस्को की साइट पे क्वेश्चन आ सकता है। यूनेस्को के वर्ल्ड बायोस्फीयर रिजर्व में हमारा ट्वेल्थ अभी पन्ना ऐड हुआ है, तो इस पे क्वेश्चन आ सकता है कि ट्वेल्थ बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा ऐड हुआ है हमारा यूनेस्को के अंडर। सेवन न्यूक्लियर प्लांट्स हैं तो कौन सा न्यूक्लियर प्लांट कहाँ पे है। एटमॉस्फेयर की लेयर्स पे आपसे क्वेश्चन, इंसोलेशन से, minerals and resources of India, इससे स्पेशली क्वेश्चन आता है। और कैपिटल ऑफ कंट्रीज, पिछले दो सालों से आपके कैपिटल पे क्वेश्चन बहुत आ रहा है। तो जैसे कि पिछली बार आइसलैंड के ऊपर क्वेश्चन आया था कि आइसलैंड जो है वो कहाँ की कैपिटल, इसकी कैपिटल क्या है, तो रिक्जाविक इसकी कैपिटल है। तो कुछ कंट्रीज़ जो न्यूज़ में चल रही हैं जो डिफरेंट है, आपको सोचते सोच भी नहीं सकते आपकी हाँ भी इससे क्वेश्चन आ सकता है, तो इस तरह की कंट्रीज़ के आपसे कैपिटल पूछ सकता है उसके। और द यूनिवर्स से तो क्वेश्चंस तीन तीन दो दो तीन तीन क्वेश्चंस आए हैं, जैसे कि आपके सन के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, मून के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, सोलर सिस्टम पे क्वेश्चन आ सकता है, किसका रेवोल्यूशन ज़्यादा है, किसका रेवोल्यूशन कम है, कौन एंटी क्लॉकवाइज घूमता है, कौन क्लॉकवाइज घूमता है, किसके मून्स ज़्यादा हैं कि नहीं है, किसके ज़्यादा हैं किसके कम हैं, इस तरीके के क्वेश्चन पूछ सकता है। और वाटरफॉल्स पे क्वेश्चन आ सकता है आपको, लाइक कुचिकल आप सबसे हाईएस्ट वाटरफॉल है तो वो कौन सी रिवर के ऊपर है, इस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो इन टॉपिक्स को ना ही छोड़िए, क्योंकि मेरी मेन बच्चों के साथ यही गुजारिश रहती है कि जो टॉपिक्स मैं बता रहा हूँ इनको तो मत छोड़िए, बाकी टॉपिक्स आप कवर ज़रूर कीजिए जो आपको लगता है, क्योंकि अपनी भी एक स्ट्रेटेजी होती है। बट मेरी एक हेल्प है आप सभी के लिए इन वीडियो के द्वारा कि इन टॉपिक्स को जीएस के लिए ना छोड़ें। नेक्स्ट है polity. Rare part one to two question आपका पॉलिटी से भी क्वेश्चन होता है। तो मेन है मेकिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, जैसे कि आपसे पूछा जा सकता है कि ड्राफ्टिंग कमेटी जो है इसमें इनमें से कौन सा मेंबर नहीं है, या चेयरमैन कौन है, सिंपल है बी आर अंबेडकर चेयरमैन है। शेड्यूल्स, बारह शेड्यूल्स, कौन से शेड्यूल में क्या है, ट्वेंटी फाइव पार्ट्स में पूछ सकता है। आर्टिकल्स फोर फोर्टी एट आर्टिकल्स से ज़्यादा आपसे पूछ सकता है कौन से आर्टिकल में क्या है। जैसे कि जॉइंट सीटिंग आपसे पूछेगा कि joint sitting of the parliament जो होती है वो कौन से आर्टिकल में, दैट इज़ आर्टिकल वन ज़ीरो एट। तो स्टैटिक आर्टिकल्स वगैरह आपसे पूछे जा सकते हैं। प्रेसिडेंट की लेजिस्लेटिव पावर्स, पार्डोनिंग पावर, जैसे आर्टिकल सेवेंटी टू में प्रेसिडेंट की पार्डोनिंग पावर्स हैं, गवर्नर की वन सिक्सटी वन में है, इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछेगा। और fundamental rights and fundamental duties, इन दोनों को तो आपने विद आर्टिकल बस याद रखना है कि हाँ भाई कौन से फंडामेंटल राइट में क्या चीज़ लिखी गई है। एंड इंडिपेंडेंट बॉडीज़ हमारे यूपीएससी के चेयरमैन, इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन, फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन, इनको ध्यान में रखना है। पंचायत विद आर्टिकल, ओके, ये ध्यान में रखना। और इमरजेंसी हमारी आर्टिकल 352, 356 एंड 360, इसका ध्यान रखना है आपने, किस इमरजेंसी हमारे देश में कब कब लगी है, कब कब नहीं लगी है, इस पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। And the last is static GK part. देखिए स्टैटिक जीके टोटल तो आपको स्टैटिक ही आनी, बट कुछ सेक्शंस हैं हमारी जो हमें कवर कर, करनी ही करनी है, छोड़नी नहीं है, दैट इज़ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और उनके हेडक्वार्टर। जैसे आपसे यूनेस्को का ही पूछ लेंगे, जैसे इस पेरिस यूएन का पूछ लेंगे, एससीओ का पूछेंगे, जैसे एससीओ का न्यू मेंबर ईरान है, ब्रिक्स का पूछ सकते हैं, नेक्स्ट मीटिंग कहाँ है, समिट कहाँ है, है ना, सार्क के बारे में पूछ सकते हैं, which one of this not the member, इस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। इसरो डीआरडीओ को आपने नहीं छोड़ना और इनके जितने भी रिसेंटली करंट से रिलेटेड प्रोजेक्ट्स हैं इनको आपने ध्यान में रखना है। First in India and world, dances, जितने भी इंडिया के ट्रेडिशनल डांसेस हैं, कल्चरल डांसेस हैं, इनकी आपको लिस्ट बनानी है। फर्स्ट अवार्ड एंड ऑनर्स, किसको कौन सा पहला प्राइज़ मिला, और खासकर नोबेल प्राइज़ जो अभी रिसेंटली टेन दिसंबर को दिए गए हैं, ठीक है, आपके छः के छः सब्जेक्ट्स फिजिक्स में, मेडिसिन में, केमिस्ट्री में, पीस में, लिटरेचर में एंड योर इकोनॉमिक्स में ये जो नोबेल प्राइज़ मिले हैं ये आप लिखिए। इंटरनेशनल डे, खासकर चार मंथ्स के जो पुराने आपके करंट है, लाइक आप ले सकते हैं अक्टूबर के बाद आप फेबररी तक जितने भी आपके डेज़ हैं इनको आप ध्यान में रखेंगे, इनमें कौन कौन से डेज़ आते हैं, खासकर आपका नवंबर और दिसंबर को आप ध्यान में रखें, इनमें से क्वेश्चन आपको आएगा। Five year plan and economic terms जो होती हैं, जैसे एसएलआर क्या होता है, बैंक रेट क्या होता है, इस पे क्वेश्चन आ सकता है आपको। मॉनेटरी पॉलिसी कौन देता है, ये क्वेश्चन आ सकता है आपको। आरबीआई कौन से एक्ट के अंडर फाउंड हुआ, इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं। और साइंस का थोड़ा सा आपका बेसिक जो आप पढ़ते हैं, शायद आपको लेंस के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, आपको डायरेक्ट क्वेश्चन इससे कौन सी है, विटामिन के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है आपको, इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं, एसिड के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है आपको। तो these questions can be asked from this. तो जो भी टॉपिक्स मैंने आपको बताया, देखो जीएस जो है वो ट्वेंटी मार्क्स का आपका आएगा, टोटल सिक्सटी मार्क्स हैं। जाहिर सी बात है अगर आपको AFCAT क्लियर करना है तो आपकी रीजनिंग सबसे ज़्यादा स्ट्रांग होनी चाहिए देन योर मैथ। बट ये आपको कट ऑफ क्लियर करा सकते हैं, बट अगर आपको मेरिट में आना है, अगर आपका एसएसबी भी क्लियर हो जाता है तो कम से कम आपको दो सौ मार्क्स लेना बहुत ज़रूरी है, तो आपको मेरिट में ज़्यादा दिक्कत नहीं आती। तो ये जो सिक्सटी मार्क्स हैं ये आपको हेल्प करते हैं। तो यही हेल्प मैं कर रहा हूँ आपकी यहाँ पे कि आप इस वीडियो में जितने भी टॉपिक्स मैंने आपको बताए हैं इन टॉपिक्स को अच्छे से करिए, इनको छोड़ के ना जाइएगा। So all the best to all all of you. अच्छे से एग्ज़ाम कीजिएगा। किसी को कोई भी हेल्प चाहिए या कोई भी क्वेश्चन है आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए thank you very much and all the best.